मैं अपनी पत्नी और प्रेमिका के प्यार की परीक्षा लेना चाहता था। मुझे अपनी पत्नी से नफरत थी। हमारे बीच कोई प्रेम प्रसंग नहीं था। मेरी पत्नी को देखकर मुझे नहीं लगता था कि उसे कोई दिलचस्पी थी और वो बार बार मुझसे बचती फिरती थी। मैं उसके करीब बिल्कुल नहीं जाना चाहता था। मुझे उसकी कंपनी असहनीय लगती थी। एक दिन मेरी पत्नी और मेरे बीच बहुत बड़ा झगड़ा हुआ। मैं उस पर चिल्लाया, मुझे नहीं लगता कि तुम मुझसे बिल्कुल प्यार करती हो, मुझे कोई नया चाहिए। वो मुझ पर चिल्लाई, हाँ मैं तुम्हारा चेहरा दोबारा नहीं देखना चाहती। और मैंने घर छोड़ दिया और अपनी प्रेमिका को फोन किया और कहा कि मैं तुम्हारे घर आ रहा हूं। मैंने सड़क पर एक दुर्घटना देखी। एक व्यक्ति को एम्बुलेंस से हॉस्पिटल ले जाया जा रहा है। उस आदमी की पत्नी छोटी बच्ची की तरह उसके लिए रो रही थी। उसे देखकर मुझे बहुत दुख हुआ। फिर मैंने सोचा कि मैं अपने प्रेमिका की प्यार की परीक्षा लूंगा। मैं अपने एक दोस्त के पास गया। वो एक हॉस्पिटल में काम करता था। मैंने उसे कहा, मैं अपनी प्रेमिका के प्यार को परखना चाहता हूं, क्या तुम मेरी मदद करोगे? उसने आश्चर्य से कहा, मुझे लगा कि तुम्हारी एक ही पत्नी है। हाँ, पर वो मुझे बिल्कुल भी प्यार नहीं करती। अब मैं अपनी प्रेमिका के प्यार की परीक्षा लेना चाहता हूं। मुझे यकीन है कि वो मुझसे बहुत प्यार करती है। फिर मेरे दोस्त ने मेरी प्रेमिका को फोन किया और कहा, मैं हॉस्पिटल से बात कर रहा हूं, आपके बॉयफ्रेंड की घातक दुर्घटना हुई है, वो अभी इस अस्पताल में भर्ती है। ऐसा लगता है कि वो आजीवन के लिए अपंग हो गया है। मुझे आपका नंबर उनकी कॉल लिस्ट की शुरू में मिला, जो कि my love से सेव किया हुआ है। उसके बाद आगे जो हुआ मुझे विश्वास नहीं हो रहा था। उसने कहा कि ये गलत नंबर है, उसे अब और कॉल नहीं किया जाना चाहिए। मेरे दोस्त ने उसे फिर से कॉल करने की कोशिश की, लेकिन इस बीच उसने मेरा नंबर ब्लॉक लिस्ट पर डाल दिया। इतने दिनों से जो सोच रहा था वो झूठ निकला। फिर मेरे दोस्त ने मुझसे कहा, तुम अपनी पत्नी की परीक्षा क्यों नहीं लेते? शायद तुमने उसके प्यार की परीक्षा नहीं ली, उसकी जांच करो। फिर उसने मेरी पत्नी को फोन किया और वही कहा जो उसने मेरी प्रेमिका से कहा था। खबर सुनते ही वो हॉस्पिटल चली आई। जब वो मेरे बिस्तर के बगल में बैठी थी तो मैं बेहोश होने का नाटक कर रहा था और देखा कि वो क्या कर रही है। वो मेरे बगल में बैठी और रोते हुए बोली, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, मुझे बहुत खेद है मैंने तुम्हारी उपेक्षा की, मैंने तुम्हें मुझ पर धोखा देते हुए देखा, तुमने मुझे धोखा दिया है, मैंने तब से आपकी अहमियत को कम कर दिया, लेकिन मैं आपको कभी इस हालात में नहीं देखना चाहती थी। कृपया उठो, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। उसके मुंह से ये शब्द सुनने के बाद मैं अब कुछ नहीं कर सका था। मैंने आंखें खोली और मैं रोने लगा। मैं सभी विचारों के बारे में गलत था। मेरी पत्नी मुझे निस्वार्थ प्रेम करती है, लेकिन मैंने उसकी बहुत उपेक्षा की। मैंने उसके सामने सब कुछ स्वीकार लिया, माफी मांगी और उसे कभी नहीं छोड़ने की कसम खाई। वो मुझे वापस पाकर बहुत खुश थी।